हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में जानेंगे होस्टिंगर की होस्टिंग पर वर्डप्रेस को कैसे इंस्टॉल करें। दोस्तों, अगर आपने होस्टिंगर से होस्टिंग बाई की है और आपको नहीं पता है कि वर्डप्रेस को कैसे इंस्टॉल करना है होस्टिंग पर, तो आज की इस वीडियो में आपको बिल्कुल सीखने को मिलेगा वर्डप्रेस की होस्टिंग को होस्टिंगर की होस्टिंग पर कैसे इंस्टॉल करना है। तो दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर एस एल सर्टिफिकेट, एक डोमेन और एक होस्टिंग मैंने ऑलरेडी बाई किया हुआ है। तो मैं इसको मतलब एस एल सर्टिफिकेट को डोमेन से कनेक्ट करूंगा, उसके बाद वर्डप्रेस को इंस्टॉल करूंगा। तो सबसे पहले दोस्तों एस एल सर्टिफिकेट को सेटअप करने के लिए आपको यहां पर सेटअप का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है यहां पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपको यहां पर आपकी वेब जो भी आपने डोमेन बाई किया हुआ है यहाँ पर आपको शो करेगा। तो आप अपने आपकी आपको जिस डोमेन पर एस एस एल लगाना है उस डोमेन को आप सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर सिंपली इंस्टॉल एस एस एल लिखा हुआ दिख रहा होगा, आपको वहाँ पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों चलिए हम इंस्टॉल एस एस एल पर क्लिक कर देते हैं और देखते हैं एस एस एल हमारा कितने टाइम में इंस्टॉल हो रहा है। तो दोस्तों जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पर लिख कर आ चुका है S S L is being installed. तो दोस्तों यहाँ पर एस एस एल जो है इंस्टॉल हो रहा है, तो तो हम इसको क्लोज कर देते हैं क्योंकि ये हमारा एस एस एल जो है डोमेन से कनेक्ट हो चुका है। तो इसको क्लोज करेंगे और यहाँ पर स्टेटस में आप देख सकते हैं इंस्टॉलिंग लिखा हुआ, तो हम इसे एक बार रिफ्रेश करके चेक कर लेते हैं। तो थोड़ा टाइम लग रहा है। तो दोस्तों ये रिफ्रेश पेज हो चुका है, तो देखते हैं क्या होता है हमारा जो एस एस एल है स्टेटस। तो दोस्तों स्टेटस यहाँ देख सकते हैं एस एस एल जो है एक्टिव हो चुका है हमारे डोमेन से। तो दोस्तों इस तरह से होस्टिंगर की होस्टिंगर से, से अगर आपने डोमेन बाई किया है तो इस तरह से आप डोमेन में एस एस एल सर्टिफिकेट को एक्टिव कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर दोबारा से हम डैशबोर्ड पर आ जाते हैं। अब हमें क्या करना है, होस्टिंग शेयर होस्टिंग जो है यहाँ पर इसको क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम वर्डप्रेस को इंस्टॉल करेंगे। तो यहाँ पर आप वेबसाइट में देखेंगे वर्डप्रेस का ऑप्शन दिया हुआ है, तो आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपको दो ऑप्शन शो हो रहे हैं, इंस्टॉल वर्डप्रेस, तो आपको इंस्टॉल वर्डप्रेस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर दो ऑप्शन है, तो आप सेकंड वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है इंस्टॉल वर्डप्रेस, तो आपको यहाँ पर इंस्टॉल का ऑप्शन दिया हो तो आपको इंस्टॉल वर्डप्रेस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने
तो दोस्तों आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो आपको इसमें क्या फिलअप करना चलिए आपको बता देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर एच टी टी पी है, तो सबसे पहले आपको एच टी पी एस इसको कर देना है। उसके बाद यहाँ पर गोरखपुर हिंदी ऑलरेडी दिया हुआ है तो इसको ऐसे ही रहने देंगे। इंटर सब कैटेगरी यहाँ पर आपको ब्लैंक रखना, कुछ भी फिलअप नहीं करना है। यहाँ पर एडमिन यूजर नेम, तो आप कुछ भी यूजर नेम बना सकते हैं। उसके बाद पासवर्ड, पासवर्ड में दोस्तों आपको ध्यान है, पासवर्ड जो आप लिखेंगे उसमें स्मॉल लेटर और कैपिटल लेटर, उसके बाद नंबर और एक स्पेशल कैरेक्टर यहाँ पर इंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ पर पासवर्ड बन जाएगा। और यूजर नेम में आप कुछ भी नाम लिख सकते हैं।
उसके बाद यहाँ पर एक ईमेल आईडी आपको देनी है। जिस ईमेल आईडी आप होस्टिंगर आईडी जब होस्टिंगर पर जब आपने अकाउंट बनाया होगा तो आपने एक ईमेल आईडी दी होगी, तो उसी ईमेल आईडी को यहाँ पर इंटर कर दें। वो फिलहाल यहाँ पर automatic email ID fill up हो जाता है, तो आपको इसको फिलअप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पर वेबसाइट टाइटल लिख दें, तो जैसे कि मेरे वेबसाइट का डोमेन जो है यहाँ पर दिया हुआ है गोरखपुर हिंदी, तो मैं अपना वेबसाइट टाइटल जो है लिख दूँगा गोरखपुर हिंदी, सेम ऐसे ही लिख देता हूँ, जो कि मेरा डोमेन नेम भी है। उसके बाद आपको यहाँ पर चेंज में कुछ भी नहीं करना, अगर करना चाहें तो यहाँ पर से चेंज कर सकते हैं वर्जन। फिलहाल ये लेटेस्ट वर्जन है तो इसको इतना वर्जन जितना है यहाँ पर उसको ही सेलेक्ट रहने देंगे। लैंग्वेज इंग्लिश दिया हो, इसको भी आप सेलेक्ट रहने देंगे, इसमें कुछ नहीं करना है। यहाँ पर डाटाबेस पासवर्ड बनाना है, तो यहाँ पर भी आप कुछ डाटाबेस पासवर्ड बना सकते हैं। यहाँ पर पासवर्ड लिख देंगे, उसके बाद आपका पासवर्ड बनकर तैयार हो जाएगा। लास्ट में आपको इंस्टॉल पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर इंस्टॉल पर क्लिक कर देंगे तो आपका जो है डाटाबेस तैयार हो जाएगा और आपका Wordpress Hostinger पर इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। चलिए हम इस फॉर्म को फिलअप कर लेते हैं, उसके बाद आपको नेक्स्ट बताते हैं आगे आपको क्या करना है। दोस्तों अभी हमने सारी जानकारी फिलअप कर ली है। उसके बाद आपको लास्ट में यहाँ पर इंस्टॉल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो चलिए हम इंस्टॉल पर क्लिक कर देते हैं। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो आपका होस्टिंग है, होस्टिंग और पर वर्डप्रेस जो है इंस्टॉल होना स्टार्ट हो चुका है। तो इसमें थोड़ा प्रोसेस प्रोसेस हो रहा है, तो प्रोसेस होने देते हैं। जैसे ही प्रोसेस कंप्लीट होगा आपका Wordpress Hostinger पर इंस्टॉल हो जाएगा। तो चलिए हम थोड़ा वेट कर लेते हैं, थोड़ा टाइम ज़्यादा ले रहा है तो थोड़ा हम इंतज़ार कर लेते हैं। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर वर्डप्रेस जो है इंस्टॉल हो चुका है होस्टिंगर पर। अब यहाँ पर आपको गोरखपुर हिंदी दिख लिखा हुआ है, यहाँ पर आपका जो भी आपने टाइटल दिया होगा यहाँ पर वो शो करेगा, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं वर्डप्रेस जो है ओपन हो रहा है। यहाँ पर वर्डप्रेस वेबसाइट मेरी ओपन हो रहा है। यहाँ पर जो है एच टी टी पी एस लिखा हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और यहाँ पर वर्डप्रेस की डिफ़ॉल्ट थीम जो है शो हो रही है। अब आपको आगे क्या करना है चलिए आपको बता देते हैं। जैसे ही आप यहाँ पर देख सकते हैं वर्डप्रेस इंस्टॉल हो चुका है। अब अगर आपको वर्डप्रेस से एडमिन पैनल में जाना है तो आपको यहाँ पर एडिट वेबसाइट का जो ऑप्शन दिख रहा है, आपको एडिट वेबसाइट पर क्लिक कर देना है। करेंगे तो हम वर्डप्रेस एडमिन पैनल पर पहुँच जाएंगे, यानी रिडायरेक्ट होकर। देखिए यहाँ पर हम आ गए कहाँ पर, वर्डप्रेस के एडमिन पैनल पर। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है होस्टिंगर पर डोमेन होस्टिंग और एसएसएल को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी, अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें, साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दें और पाए सभी टेक वीडियो सबसे पहले। Thank you for watching.